चिकित्सा विभाग की आठ कैडर की भर्तियों को लगातार मांग उठ रही थी, जिसमें से सात भर्तियां जो है कैडर की वो नियुक्तियां जो है परीक्षाधीन हो चुकी हैं, लेकिन एक कैडर जो है फार्मासिस्ट वो हाल फिलहाल भी संघर्षशील है। रात के करीब सात से आठ बज चुके हैं। हाल फिलहाल जो सिफू है वहाँ पे उसके सामने पाँचवें दिन में लगातार धरना अनुरोध जारी है। लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये है कि पचपन घंटे से ज़्यादा का समय हो गया है। आमरण अनशन पे दीपक छंगानी बैठे हुए हैं, उनकी हालत बिल्कुल नासाज है, लगातार वो मेडिकल टीम के संपर्क में है। हाल फिलहाल हम मौके पर पहुंचे हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये है कि जो पुलिस महकमा है वो इनको यहाँ पे समझाइश के लिए आया है और समझाइश करते हुए उनसे आग्रह किया जा रहा है पुलिस महकमे द्वारा कि कैसे न कैसे उनकी जो जांच है वो जारी है और जो दीपक संघानी जो यहाँ पे बैठे हैं धरने पे, उनका जो इलाज है वो ट्रीटमेंट अस्पताल में करवाया जाए। देखिए तस्वीरें हम दिखा रहे हैं यहाँ पे सीपू के सामने से। ये तस्वीरें में पुलिसकर्मी जो है समझाइश कर रहे हैं, लेकिन हाल फिलहाल जो अभ्यर्थी हैं अपनी मांग पे अड़िग हैं। उनका साफ साफ कहना है कि जब तक हमारी नियुक्ति पत्र हमारे हाथ में नहीं आ जाएगा या प्रोविजन लिस्ट जो है वो जारी नहीं हो जाएगी, उससे पहले हम यहाँ से उठने वाले नहीं हैं। पचपन घंटों से ज़्यादा का समय हो चुका है। दीपक छंगानी को आमरण अनशन में बैठे हैं। मैं इधर कैमरा पर्सन से आग्रह करूँगा ये दिखाएं कि यहाँ पे बाकायदा एम्बुलेंस भी लगा रखी है उन्होंने, एम्बुलेंस भी बाकायदा साथ है और यहाँ पे पीसीआर जो चेतक गाड़ी है वो भी यहाँ पे पुलिस की गाड़ी भी पहुंची है। गांधीनगर थाने की पुलिस यहाँ पे पहुंची है और यहाँ पे लगातार जो समझाइश है वो की जा रही है। बाकायदा एम्बुलेंस के साथ मेडिकल टीम भी है और पुलिस महकमे का जो कार है वो भी यहाँ पे पहुंची है। हालात यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है क्योंकि आमरण अनशन पे बैठे हुए तकरीबन पचपन से साठ घंटे होने को आए, लेकिन हाल फिलहाल उनकी मांगे जो वो अपनी मांग पर अड़िग है और किसी की समझाइश के यहाँ पे कोई ये, ये रास्ता निकल नहीं कर पाया है। देखिए ये पुलिस महकमा और मेडिकल टीम के साथ यहाँ पे गांधीनगर थाने से पुलिस पहुंची है और ये लगातार ये मांग की जा रही है कि कैसे भी इनकी जो आमरण अनशन है वो तोड़ दिया जाए और या फिर इनका ट्रीटमेंट है, क्योंकि लगातार जो पचपन से साठ घंटा हो गया है इनको यहाँ पे ट्रीटमेंट की बात कहीं पे कहीं नहीं की जा रही है। पुलिस महकमा बाकायदा मेडिकल टीम के साथ पहुंचा है। एक पुलिस अधिकारी हमारे साथ मौजूद है, हम बात कर लेते हैं एक बार। सर, क्या पूरा मामला है? गाड़ी पहुंची है पुलिस की यहाँ पे और मेडिकल टीम भी आपके साथ है, क्या कहेंगे आप?
मेडिकल टीम में डॉक्टर साहब आए हैं। डॉक्टर साहब ने इनको सजेशन किया है कि भाई आप जयपुरिया हॉस्पिटल में वहाँ जाइए। इनको रेफ़र किया जयपुरिया के लिए। उसी के लिए हमने इनसे निवेदन किया कि भाई आप लोगों को डॉक्टर साहब ने सजेशन किया है वहाँ, तो ये लोग मना कर रहे हैं, मैं तो नहीं जाऊँगा। तो हमारी तरफ से कोशिश है कि इनको समझाने की।
हाल फिलहाल सर ये क्या मांग कर रहे हैं कि क्यों नहीं जाना चाह रहे हैं ये?
अपनी जो इनकी मांगों का जो अनिश्चितकालीन जो धरना चल रहा है या आमरण अनशन चल रहा है, उसी की मांग है।
ये पुलिस अधिकारी हैं जहाँ पे पहुंचे हैं समझाइश के लिए, लेकिन हाल फिलहाल जो अभ्यर्थी हैं वो अपनी मांग पे अड़िग हैं, ना तो उनके साथ जा रहे हैं ना ट्रीटमेंट करा रहे हैं। कुछ अभ्यर्थी मौजूद हैं हमारे, उनसे भी बात कर लेते हैं। हाल फिलहाल ये सबसे पहले मैं सर दीपक संघानी आपके पास आना चाहूंगा, क्या पूरा मामला है? क्योंकि पचपन से साठ घंटे होने को आया आपको और लगातार आपकी मांग है वो अड़िग है। पुलिसकर्मी मेडिकल टीम के साथ पहुंचे हैं, आपको ट्रीटमेंट की आपकी समझाइश की जा रही है, क्यों नहीं जा रहे आप उनके साथ?
सर, मैं यहाँ पे आमरण अनशन पर बैठा इसीलिए हूँ कि मेरी डिमांड पूरी हो, हमारी मांग पूरी हो, राजस्थान के सभी फार्मासिस्टों का भला हो, मैं इसलिए बैठा हूँ। आज जरा सी मेरी तबीयत ख़राब होने से यदि मैं अपना अनशन तोड़ लेता हूँ तो सरकार मेरे से किसी प्रकार की वार्ता नहीं करेगी। तो मेरा पुलिस सबसे से एक ही निवेदन है कि वो हमारी डेलीगेशन कराए, हमारी मांग को पूरी करवाए और इसी मांग को लेते हुए मैं इनके साथ नहीं जा रहा हूँ और नहीं मैं ट्रीटमेंट करवा रहा हूँ।
दीपक, सबसे बड़ा सवाल आपकी जिंदगी और मौत का है, क्योंकि जिंदगी शरीर में स्टेमिना नहीं है और पचपन से साठ घंटे होने को आए हैं। पुलिस महकमा की बात कर ले, बात कर ले, मानवता की बात कर ले, तो कहीं ना कहीं आपको सोचना होगा कि अब जो शरीर को कष्ट नहीं देकर आप और तरीके से अपनी मांग को मनवा सकते हैं।
जब सर तेरह साल तक सरकार ने हमारा नहीं समझा, हमको नहीं समझा, आज इतने समय से हम धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, सरकार ने नहीं समझा, तो ज़िंदगी तो वैसे भी पचास साल के बाद में ख़त्म ही मानी जाती है। अगर हो जाएगी तो कोई बात नहीं है, कम से कम हमारे भाइयों का तो भला हो जाएगा। हम ये चाहेंगे कि सरकार हमारी बात को माने और जब तक सरकार नहीं मानेगी मैं यहीं वैसे ही बैठा रहूँगा, चाहे मेरी ज़िंदगी ख़त्म ही हो जाए।
ये दीपक छंगानी है, हालांकि बोलना इनके बस की बात नहीं है, लेकिन फिर भी हमने कोशिश की है बात करवाने की। इन्होंने साफ साफ कहना कि जब तक हमारी मांग नहीं मानी जाएगी तब तक हम यहाँ से आमरण अनशन नहीं तोड़ेंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि लगातार ये मांग कर रहे हैं, उस मांग को लेकर ये पिछले पाँच दिनों से पहले भी तेईस दिन तक धरना दे चुके और साफ कहा कि बारह सालों से हम लगातार धरने पे या संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन हमारी मांग हो जस की तस है। हाल फिलहाल ये सिफू के सामने से हम बैठे हैं और पुलिस की गाड़ी जो है वो यहाँ पे पहुंची है और मेडिकल टीम के साथ यहाँ पहुंची है। तो ये सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे है कि अब देखने वाली बात यह होगी कहाँ तक पुलिस इनको ट्रीटमेंट दे पाती है, क्योंकि आमरण अनशन पर बैठे हुए दीपक छंगानी का साफ साफ संदेश है, दो टूक कह दिया कि हम यहाँ से हिलने वाले नहीं हैं जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं हुई। विश्वजीत हमारे साथ मौजूद। विश्वजीत, पूरा मामला क्या है, क्योंकि पचपन से साठ घंटे होने को आए दीपक छंगानी को यहाँ पे आमरण अनशन बैठे, अन्न जल त्याग रखा है, एक बहुत बड़ी चुनौती है इनके लिए। शरीर का भी देखते हैं, मानवता के आधार पर भी हम कह सकते हैं कि इनको छोड़ जाना चाहिए, शरीर में इलाज कराना चाहिए, लेकिन तमाम पुलिस अधिकारी महकमे है और जो एम्बुलेंस है वो पहुंची है, मेडिकल टीम पहुंची है, क्या कहेंगे पूरे मामले को लेकर?
मैं बताऊं सर आपको, अभी दो घंटे पहले मेडिकल टीम आई थी, इन्होंने इनका बीपी वीपी लिया है, तो इनका शुगर भी शुगर भी इनका 75 आया है। और उसके बाद में इन्होंने इनके जो बीसीएमओ है डॉक्टर अनिल चौधरी जी, डॉक्टर साहब ने यहाँ से उनको फ़ोन किया है। उसके उसके पश्चात पुलिस प्रशासन आया है, पुलिस प्रशासन ने आके हमें समझाइश की भी कोशिश की है और ये भी बोला है भाई आप अगर सही मानते हो तो ठीक है, नहीं हम आपको ज़बरदस्ती उठा देंगे। मेरा सरकार के तमाम अधिकारी और प्रतिनिधियों से यही निवेदन है कि हमें कोई मज़ा नहीं आता अनशन करने के लिए, आप बस हमारी प्रोविजनल लिस्ट हमें दे दें और या हमारे डेलीगेशन से बातचीत कर लें तो हम यहाँ से उठ जाएंगे। और हमारी और विशेष कोई मांग नहीं है भाई, ग्यारह वर्ष से हम शोषित हैं, हमने हमारी ज़िंदगी में बहुत कुछ खोया है और आज हम कुछ पाने के लिए ये कदम हमको उठाना पड़ा है। हमारी मुख्यतः मांग मुख्यतः मांग यही है भाई हमारी प्रोविजनल लिस्ट आप हमें दे दें, हमें कोई आपत्ति नहीं है, हम एक मिनट में अपना आमरण अनशन तोड़ देंगे। और ये है भाई अगर आप ज़बरदस्ती करोगे तो देर आए दुरुस्त है, लोकसभा चुनाव में भी आपको इफेक्ट पड़ेगा माननीय मंत्री जी। और साथ में भविष्य में अगर हमारे साथी किसी भी साथी को जनानी होती है, उसकी संपूर्ण जिम्मेदारी राजस्थान
जबरदस्ती की बात किसने कही है आपको?
पुलिस प्रशासन के द्वारा
क्या कहा गया है?
कच्चे उठा लिए जाओगे। और ये है भाई, इन्होंने हमें समझाइश करी है। अब जो भी डिसीजन है, हमने इनसे यही निवेदन किया है, भाई मैं किसान वर्ग से आता हूँ, मैंने हाथ जोड़ के निवेदन किया है, भाई पुलिस प्रशासन का यही है, आम जन में विश्वास, अपराधियों में भय, इनका बिल्कुल कहना उचित है। मैंने सर से रिक्वेस्ट करी है हाथ जोड़ के, भाई सर हम किसान वर्ग से आते हैं, हम अहिंसा का रास्ता कभी, हिंसा का रास्ता कभी भी नहीं अपनाएंगे, अहिंसा के रास्ते पे चल के हम हमारी मांग मनवाना चाहते हैं। आप हमारा बस एक डेलीगेशन करवा दो, हमारा हमारी मांग पूरी हो जाएगी, हम तुरंत हमारा आमरण अनशन तोड़ देंगे।
विश्व मित्र हैं जो लगातार मॉनिटरिंग कर धरना दे रहे हैं पिछले पाँच दिनों से और पहले भी धरना दे चुके हैं। अब साफ साफ इनका कहना है कि कहीं ना कहीं जो मांग है वो बुलंद हो रही है, क्योंकि आमरण अनशन पे बैठे हैं छंगानी की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब होने लगी है। तमाम जो अधिकारी नेता हैं वो कहीं ना कहीं यहाँ पे आ रहे हैं और जो यहाँ पे पुलिस प्रशासन है वो पहुंचा है समझाइश के लिए। मैं दिखाना चाहूँगा तस्वीरें वहाँ पे कि पुलिसकर्मी हैं वो लगातार समझाइश कर रहे हैं, लेकिन अभ्यर्थी जो हैं वो अपनी मांग पे हमेशा अड़िग हैं। सर, क्या पूरा मामला है? आप पहुंचे हैं, मेडिकल टीम आपके साथ है।
ये दीपक संगानी जी अपने फार्मासिस्ट भर्ती की अपनी कुछ मांगों को लेकर काफ़ी दिन से अनशनरत हैं। पहले भी उन्होंने अनशन किया था और अभी इनका स्वास्थ्य खराब हो गया। हमने डॉक्टर्स की टीम बुलाई है, उन्होंने एडवाइस किया है कि अभी इनको मेडिकल इमरजेंसी है और इनको ट्रीटमेंट की सख्त आवश्यकता है। तो हमने इनके रिक्वेस्ट करी है कि वो अपना मेडिकल रूटीन में चेकअप कराएं। कल भी हमने इनका मेडिकल चेकअप करवाया था और बाकी इनकी डिमांड है हम सरकार तक पहुंचाएंगे। और इन्होंने डेलीगेशन से मुलाकात की मांग रखी है, वो भी हम स्वास्थ्य मंत्री जी को या सेक्रेटरी साहब को, एसीएस मैम को, उन तक इनकी बात रखेंगे, पहुंचाएंगे।
डेलीगेशन पहले भी करवाया गया है, लेकिन हाल फिलहाल इनकी समस्या है वो जस की तस बनी हुई है।
अब इसमें तो मैं कुछ भी बताने में असमर्थ हूँ, ये तो उसी लेवल पर स्वास्थ्य डिपार्टमेंट को तय करना है, वो तो वही तय करेंगे। हाँ, हम एक बीच का लाइजन का काम कर सकते हैं कि इनकी बात को वहाँ तक रख सकते हैं, उनकी मुलाकात करा सकते हैं, उसके बाद में वो क्या एश्योरेंस देते हैं ये उन पर डिपेंड करता है।
हाल फिलहाल क्या मांगे आपकी जो निवेदन किया था वो मान लिया गया इन्होंने?
हाँ, मान लिया गया है। ये शुरू से ही कोऑपरेट कर रहे हैं और हम भी इनको कोऑपरेट कर रहे हैं और आगे भी कोऑपरेट करेंगे। और ये समझदार लोग हैं सारे के सारे, एक तरह से ये सेमी गवर्नमेंट ऑफिसर तो हैं ही, इतने लंबे समय से स्वास्थ्य विभाग को सेवाएं दे रहे हैं, तो काफ़ी ये एक तरह से सरकारी कर्मचारी आप मानी और भगवान करे आशा करते हैं इनकी मनोकामना भी पूरी हो और इनकी मांगे भी पूरी हो।
ये अरदास करते हैं।
ये देखिए यहाँ पे लगातार जो है मांग कर रहे हैं कि डेलीगेशंस की मांग यहाँ पे हो, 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 हो रही है। वहीं पर पुलिसकर्मी लगातार यहाँ पे समझाइश करते नजर आ रहे हैं, लेकिन अभ्यर्थी हैं जो अपनी मांग पे अड़िग हैं और लगातार अपनी मांग को लेकर यहाँ पे बैठे हुए हैं, धरने पे बैठे हुए हैं। देखिए तस्वीरें हम दिखा रहे हैं sihfu के सामने, पाँच सौ दिन है, हालात ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं इनके, लेकिन हालात ख़राब होने के साथ साथ जो छंगानी है, जो दीपक छंगानी यहाँ पे आमरण अनशन बैठे हैं, उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा नासाज होने लगी है। अब धीरे धीरे उनके जो शरीर में कमजोरी है वो सामने आने लगी है। पूर्व में भी इनको ट्रीटमेंट के लिए बताया गया था, दबाव बनाया गया था, लेकिन उन्होंने ट्रीटमेंट नहीं लिया और कल भी जो उनको मेडिकल चेकअप हुआ तब भी इनको चार किलो वजन लॉस की बात यहाँ पे सामने आई है। अब देखने वाली बात यह होगी कि कहाँ तक पुलिस प्रशासन इनको ट्रीटमेंट दे पाता है, क्योंकि पुलिस प्रशासन ने जबरदस्ती उठाकर ले जाने की बात भी यहाँ पे कही है, जैसा कि अभ्यर्थियों ने अपने को बताया, हमको बताया है। अब देखने वाली बात यह होगी कि पुलिस प्रशासन और अभ्यर्थियों में कहाँ तक सहमति बन पाती है या फिर ऐसे ही धरना अनवर जारी है या फिर यहाँ पे जबरदस्ती की जाएगी। कैमरा पर्सन संजय शर्मा के साथ संदीप अग्रवाल, the Nagari media, Jaipur.